दुनिया हमें जो देती है, ये ज़रूरी नहीं है कि वो हम चुन पाएँ, पर हम उससे क्या बनाते हैं, ये बिल्कुल हमें चुनना है। दूसरे लोग अपनी मर्ज़ी से कुछ करते हैं, पर आपकी प्रतिक्रिया से दुख पैदा होता है। बीते कल को ठीक करने का कोई तरीका नहीं है, पर आप एक नया कल बना सकते हैं।
नमस्कारम सद्गुरु। मेरी एक बचपन की दोस्त एक असहज पारिवारिक माहौल में पली बड़ी है, क्योंकि उसके माता-पिता के बीच अजीब रिश्ता था, जिससे उसे प्यार की कमी महसूस हुई और उसने लगातार झगड़े देखे। तो कई वर्षों में मैंने उसे बहुत ही अलग-थलग देखा है। उसे प्यार में विश्वास नहीं है, उसे रिश्तों की शक्ति में विश्वास नहीं है। तो ऐसे जहरीले रिश्तों के गलत असर से हमें कैसे बचना चाहिए?
देखिए, सभी अपने दुखों के लिए कोई ना कोई बहाना ढूंढ रहे हैं। मेरे माता-पिता ऐसे थे, इसीलिए मैं ऐसी हूँ। ये ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि अब हम आपके माता-पिता को नहीं बदल सकते, ठीक है? हेलो, क्या हम उन्हें अब बदल सकते हैं? तो आपको ये समझना होगा कि खासकर यदि आप जीवन में कठिन या भयानक चीजों से गुजरे हैं, क्या ये महत्वपूर्ण नहीं कि आप दूसरों से जल्दी समझदार हो जाएँ?
Sooner than other people,
दूसरे लोगों की तुलना में जो आराम से बड़े हुए हैं, जो नहीं जानते कि वे चीजें क्या हैं, क्या ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है कि आप समझदार बने?
know what is not very important
नहीं, इसके बजाय आप चुनते हैं कि आप भी दुखी हो जाएँ क्योंकि वे दुखी लोग थे।
No, instead you
तो चलिए इतना समझते हैं।
So let us you have an intelligence recognize that they are living badly.
आपके पास ये पहचानने की बुद्धि है कि वे बुरी तरह जी रहे हैं। आपके पास ये पहचानने की बुद्धि कैसे नहीं है कि आप भी बुरी तरह से जी रहे हैं?
You are living badly
और आपके पास ये देखने के लिए मौलिक ईमानदारी भी नहीं है।
and you don't see if me,
अगर मेरा जीवन बुरा है तो वजह मैं ही हूँ, क्योंकि कई परिस्थितियाँ ऐसी हो सकती हैं।
because there may be for every one of us there are situations.
सभी के लिए परिस्थितियाँ होती हैं।
In fact, the more you try to do in the world, more and more many ugly situations you have to like it or don't like
असल में आप दुनिया में जितना ज्यादा करने की कोशिश करेंगे, उतनी ही अधिक आपको कई बदसूरत स्थितियाँ मिलेंगी, चाहे आपको पसंद हो या ना हो।
it. Now, because you face ugly situations, will you also become ugly?
तो क्या बदसूरत परिस्थितियों में आप भी वैसे ही हो जाएँगे, या आप उन्हें खाद बनाकर एक अद्भुत फूल के रूप में खिल उठेंगे?
Or you will use them as manure blossom into a wonderful flower. This is a choice that you So everything everything that in some way is negative in a given
ये आप चुन सकते हैं। तो वो सब कुछ जो हमें चोट पहुंचाता है, जो किसी तरह से नकारात्मक है किसी भी स्थिति में, उससे आप बुद्धिमान बनेंगे या घायल हो जाएँगे, ये आपको चुनना है।
whether you will become wise or you will do not look for ideal
आदर्श स्थितियों की तलाश न करें, क्योंकि ऐसी कोई जगह नहीं है। बिल्कुल नहीं। आप जहाँ भी जाएँगे, वहाँ कुछ न कुछ ऐसा होगा जो आपको नकारात्मक लगेगा। वो नकारात्मक है या नहीं, मैं ये नहीं तय करना चाहता, पर वहाँ आपको कुछ नकारात्मक लगेगा। कई लोग जिन्होंने आपके साथ आईएसबी संस्थान में प्रवेश के लिए आवेदन किया है, उन्हें लग रहा है, अगर मुझे आईएसबी मिल जाए तो स्वर्ग मिल जाएगा। पर मुझे यकीन है कि आपकी संस्था में कई लोग सोचते होंगे कि यह बेकार जगह है, जो राजनीति और बकवास से भरी हुई है। क्या ऐसे लोग नहीं हैं? हेलो? मुझे यकीन है कि हैं। आप वैसे मत बनिए, क्योंकि हर जगह मुद्दे होते हैं, ठीक है? जहाँ दो लोग हैं, वहाँ एक समस्या है। हम इन मुद्दों को कैसे संभालते हैं, ये इस पर निर्भर करता है कि क्या हम इनका सचेतन उत्तर देते हैं या हम आदतों से मजबूर होकर प्रतिक्रिया देते हैं। इससे तय होगा कि हम खुद को कैसे चलाते हैं। ये पूरी दुनिया में एक चलन बन गया है, क्योंकि उन्होंने फ्रॉइड और मेस्लो के लेख पढ़े हैं, उन्होंने यूरोपीय मनोरोग संबंधी चीजें पढ़ी हैं और सभी मनोचिकित्सक बन गए हैं। क्योंकि मेरे माता पिता ऐसे थे, इसीलिए मैं ऐसा हूँ। अरे, आप में भी तो बुद्धि है। यदि आपके माता पिता ऐसे थे तो आपको प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि आप कभी वैसे नहीं होंगे। हेलो? हाँ या ना? अगर आपके माता पिता बुरी तरह जीते थे, अगर यह सच है, मुझे तो यह भी नहीं पता कि वे बुरी तरह जीते हैं या नहीं, ये उनकी धारणा है, ठीक है? हम नहीं जानते कि वे कैसे जीते थे, पर उनकी बातों को सच माने तो अगर वे बुरी तरह जिए तो क्या ये आपका काम नहीं है कि आप कभी ऐसी गलतियाँ न करें जैसी कि आप अपने जीवन में कर रहे हैं? क्या मानव बुद्धि ये नहीं कर सकती, या इंसान की बुद्धि ऐसी है? कुछ लोग चूहों का अध्ययन करके इंसानों के बारे में तरह तरह के निष्कर्ष निकालते हैं। मनुष्यों के बारे में कई प्रयोग चूहों पर होते हैं। चूहों का व्यवहार देखकर लोग कहते हैं कि अरे मनुष्य ऐसे होते हैं। क्या यह दुख की बात नहीं है? आप इस ग्रह पर सबसे विकसित प्राणी हैं। मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि आप में इस स्तर की बुद्धि है। आपको धरती पर विकास के शिखर पर लाने में विकास के लाखों साल लगे हैं। तो क्या हमारे बर्ताव से लग रहा है कि हम विकास के शिखर पर हैं? क्या ऐसा है? नहीं, हम दूसरों के सिर पर बैठकर सोचते हैं हम शिखर पर हैं। नहीं, हम मनुष्य के रूप में पहले से ही विकास के शीर्ष पर हैं, है ना? पर देखिए हमारा व्यवहार कैसा है। हम हर समय किसी न किसी बात की शिकायत करते रहते हैं। आइए इसे समझें, दुनिया हम पर क्या फेंकती है वो शायद आप न चुन पाएं, पर आप उससे जो बनाते हैं वो आप बिल्कुल चुन सकते हैं। हाँ, आप उससे जो बनाते हैं वो आप बिल्कुल चुन सकते हैं। आपके जीवन का अनुभव, आप सभी युवाओं को इतना जान लेना चाहिए, अगर आप दुनिया में कुछ करना चाहते हैं एक सबसे ज़रूरी चीज़ जो आपको करनी चाहिए कि आपके जीवन का अनुभव, चाहे वो शांति हो या बेचैनी, खुशी हो या दुख, आनंद या आ, पीड़ा, जो भी आपका अनुभव है, आपका अनुभव पूरी तरह से आप बनाते हैं।
Uh, agitation, either joy or misery, peacefulness or uh, you know, uh, suffering, whatever it is, your experience is by you.
दूसरे लोग वही कर रहे हैं जो वे चाहते हैं, उनका अपना नाटक, पर आपकी प्रतिक्रिया की वजह से आपको अनुभव हो रहे हैं।
It is your reaction to that
अभी अगर मैं आपको गाली दूँ, मैं बस ऐसा कह रहा हूँ,
If I <laughs>
मान लीजिए मैं आपको गाली दूँ, गाली मेरे मुँह में है, ये गोली नहीं है कि आपको लगेगी, पर आपकी प्रतिक्रिया की वजह से आपको दुख होगा, है ना?
The abuse is in my mouth. It doesn't come and hit you.
मान लीजिए मैं आपको तमिल या तेलुगु या कन्नड़ में गाली देता हूँ, ये आदमी समझ जाएगा ये एक समस्या है, पर
Suppose I abuse you nicely, Telugu, I will understand. But uh, <laughs>
अगर मैं मुस्कुराकर आपको ऐसी भाषा में गाली दूँ जो आप नहीं समझते हैं तो आप सोचेंगे कि मैं अच्छी बातें कर रहा हूँ और आप मुझे अच्छा जवाब देंगे। तो मैं बता रहा हूँ, अभी आपके साथ जो हो रहा हो, आपका अनुभव सौ प्रतिशत आप ही तय करते हैं। मानव अनुभव भीतर से होता है, बाहर से नहीं। बाहरी प्रभाव है। हम उन्हें खुद को कितना प्रभावित करने देते हैं जब तक कि वे भौतिक स्थितियाँ न हों।
allow them to
आप युद्ध में हो, कोई आप पर गोली चला रहा है तो अलग बात है, ठीक है?
all right?
उससे एक अलग तरीके से निपटना जरूरी है। वहाँ भी एक सचेत प्रतिक्रिया से आपके पास जीवित रहने का बेहतर मौका होगा।
Reactions.
तो मनुष्य होने का सौभाग्य ये है कि हमारे पास ये तय करने की बुद्धि है कि हमारे जीवन का अनुभव क्या होना चाहिए।
The privilege
दूसरे जीव स्वाभाविक, सहज, मजबूरी से भरी प्रतिक्रिया देते हैं। हमें इससे ऊपर होना चाहिए, पर अधिकांश मनुष्य इसके खिलाफ जाकर आदतों से मजबूर होकर बर्ताव कर रहे हैं। और सबसे बढ़कर माता-पिता, वे वैसे ही जी रहे हैं जैसे वे सबसे अच्छी तरह से जानते हैं, है ना? उन्हें कुछ बेहतर पता होता तो वे बेहतर करते। वे अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहे हैं। खैर, उन्होंने आपको जन्म दिया, जो एक बड़ी बात है। शायद स्वेच्छा से नहीं, पर उन्होंने आपको किसी न किसी तरह से जन्म दिया और उन्होंने आपको पर्याप्त भोजन और शिक्षा दी जो आपको चाहिए थी और आपको इस स्तर तक लाए। अब हमेशा के लिए पीछे न देखते रहें। उन्होंने आपको पाला है, आप बड़े हो चुके हैं, आप जिंदा हैं, ठीक है? कई बच्चे जल्दी मर जाते हैं, माता पिता उनकी मदद नहीं कर पाते। दुनिया में लाखों बच्चे इसीलिए मर जाते हैं क्योंकि माता पिता अपने ही बच्चों की मदद नहीं कर पाते।
That they give birth to.
उन्होंने आपको पाला है, आप बड़े होकर अब पीछे मुड़कर देख रहे हो।
Brought you up, you are in the rear view. Please, leave the rear look ahead
कृपया पीछे नहीं, आगे देखें, क्योंकि आप अपने अतीत को ठीक नहीं कर सकते। कल को ठीक नहीं किया जा सकता, पर आप एक नया कल बना सकते हैं। आइए ऐसा करें।